हेलो एवरीवन, चलिए स्टार्ट करते हैं आज का लेक्चर। अभी हम डिस्कस करने वाले हैं niche concept. कुछ लोग इसे निक बोलते हैं, कुछ निश बोल देते हैं। niche concept समझने से पहले आपको एक और टर्म समझना पड़ेगा और वो टर्म है functional role. बड़ा सिंपल सा टर्म है functional role. देखिए बात करते हैं, हमने हमारे पीछे के क्लासेस के अंदर ये बात करी थी कि जो लिविंग ऑर्गेनिजम्स होते हैं, बायोटिक फॉर्म्स जिसे हम कहते हैं, जितने भी प्लेनेट के ऊपर लिविंग ऑर्गेनिजम्स प्रेजेंट है उन सारे लिविंग ऑर्गेनिजम्स को on the basis of their feeding habit, feeding habit का मतलब हो गया कि किस टाइप का खाना खाते हैं, उसे फीडिंग हैबिट या फीड हैबिट, फीडिंग हैबिट बोल सकते हैं। प्लेनेट के ऊपर जितने भी लिविंग ऑर्गेनिजम्स हैं वो किस टाइप का खाना खा रहे हैं उसके बेसिस पे उन्हें पांच ग्रुप्स के अंदर डिवाइड किया जा सकता है। Based upon their feeding habit, living organisms are divided into five groups. देखो कैसे, पहले लिविंग ऑर्गेनिजम्स होते हैं प्लांट्स, और प्लांट्स हैं वो फोटोसिंथेसिस करते हैं। फोटोसिंथेसिस करेंगे तो इनको कहेंगे प्रोड्यूसर्स, तो ये एक टाइप के लिविंग ऑर्गेनिजम्स हो गए। जो फूड प्रोड्यूस करते हैं वो प्रोड्यूसर्स हो गए, फोटोसिंथेसिस करते हैं। दूसरे टाइप के वो लिविंग ऑर्गेनिजम्स जो प्लांट्स को खाते हैं इन्हें कहते हैं हर्बीवोर्स। तो एक हो गए हर्बीवोर्स। तीसरे वो लिविंग ऑर्गेनिजम्स जो हर्बीवोर्स को खाते हैं इन्हें कहते हैं कार्निवोर्स। चौथे वो लिविंग ऑर्गेनिजम्स जो प्लांट को या हर्बीवोर को या कार्निवोर को खा सकते हैं इन्हें कहते हैं ओमनीवोर्स। और एक इस कैटेगरी के लिविंग ऑर्गेनिजम्स जो कि डेड ऑर्गेनिक मैटर को डिकम्पोज करके इनऑर्गेनिक मैटर में कन्वर्ट करते हैं उन्हें कहते हैं डीकम्पोजर्स।
आपने ये ग्रुपिज्म कैसे किया? आपने ग्रुपिज्म किया on the basis of their feeding habit, right. Ecology के अंदर एनर्जी का ट्रांसफर बहुत जरूरी है। ecology का एक बहुत इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट ये भी है कि एनर्जी ट्रांसफर कैसे हो रहा है, एनर्जी ट्रांसफर। इसलिए ecology के अंदर एनर्जी के ट्रांसफर को ध्यान में रखने के लिए हमें यह समझना पड़ेगा कि ये लिविंग ऑर्गेनिजम्स एक दूसरे का फूड होते हैं। ग्रीन प्लांट्स हर्बीवोर्स का फूड है, हर्बीवोर्स कार्निवोर्स का फूड है, कार्निवोर्स जो है वो ओमनीवोर्स का फूड है। इन सभी का डेड ऑर्गेनिक मैटर डिकम्पोजर्स का फूड है। तो हम ये कह सकते हैं कि यहाँ पर जो बायोटिक फॉर्म्स हैं, ये बायोटिक फॉर्म्स एक दूसरे के फूड की तरह भी काम करती है, इसलिए यहाँ पर एनर्जी का ट्रांसफर एक बायोटिक फॉर्म से दूसरी बायोटिक फॉर्म में होता है, राइट। सिंपल सी बात है ये तो। हम बात कर रहे हैं किसी ऑर्गेनिज्म के फीडिंग स्टाइल की। अब ध्यान से समझिए, आपसे कहा जाए कि प्लांट्स का फीडिंग स्टाइल क्या है, आप कहेंगे फोटोसिंथेसिस करना। आपसे कहा जाएगा कि हर्बीवोर्स का फीडिंग स्टाइल क्या है, आप कहेंगे ग्रीन प्लांट्स को खाना, इसे कहते हैं हर्बीवोरी करना। हर्बीवोरी क्या है? Herbivory is the feeding habit of herbivores. Carnivores का फीडिंग हैबिट क्या है? कार्निवोरी करना, तो इनका फीडिंग हैबिट है कार्निवोरी करना। ओमनीवोर्स का फीडिंग हैबिट क्या है? ओमनीवोरी करना। और डिकम्पोजर्स का क्या है? डिकम्पोजिशन करना, डिकम्पोजिशन करना, ये इनका फीडिंग हैबिट है। देखिए, functional role का मतलब होता है फीडिंग हैबिट। इसका मतलब यह हुआ कि आपसे यह भी पूछा जा सकता है कि हर्बीवोर का functional role क्या है, आप कहेंगे हर्बीवोरी करना। कार्निवोर का functional role क्या है, कार्निवोरी करना। ओमनीवोर्स का क्या है functional role, ओमनीवोरी करना। डिकम्पोजर्स का functional role क्या है, डिकम्पोजिशन करना। तो यहां से आपको यह बात समझ में आ गई होगी कि functional role का मतलब क्या होता है। functional role का मतलब है कोई लिविंग ऑर्गेनिज्म किस टाइप का फूड कंज्यूम कर रहा है, वो उसका functional role होता है। वो क्या टाइप का, क्या कैटेगरी का, क्या क्वालिटी का फूड खाता है, फूड खाने की हैबिट को हम उसका functional role कहते हैं। तो आप चाहें तो इसे समराइज कर सकते हैं कैसे कि ऑर्गेनिज्म एक ऑर्गेनिज्म है, वो ऑर्गेनिज्म प्लांट हो सकता है, ये ऑर्गेनिज्म कोई हर्बीवोर हो सकता है, ये ऑर्गेनिज्म कोई कार्निवोर हो सकता है, ये ऑर्गेनिज्म कोई ओमनीवोर हो सकता है, ये ऑर्गेनिज्म डिकम्पोजर हो सकता है। तो ये तो हो गए ऑर्गेनिज्म। और अब आपसे पूछे कि इन ऑर्गेनिजम्स का functional role क्या है, तो आप functional role के लिए क्या बताएंगे? प्लांट का functional role है टू do photosynthesis, ये फोटोसिंथेसिस करते हैं। हर्बीवोर्स का functional role है हर्बीवोरी करना, तो हर्बीवोरी करते हैं। कार्निवोर का है कार्निवोरी करना, ओमनीवोर का है ओमनीवोरी करना, और डीकम्पोजर्स का है डीकम्पोजिशन करना। आपको इतना समझ में आया होगा कि functional role किसे कहते हैं। कोई भी लिविंग ऑर्गेनिज्म किस टाइप का फूड खा रहा है, वो एनर्जी कैसे ले रहा है, उस एनर्जी लेने की प्रोसेस को हम functional role बोल सकते हैं एक बार। अब दूसरा बड़ा सवाल उठता है, जब भी कोई लिविंग ऑर्गेनिज्म कहीं पर भी जाता है, कहीं से भी आता है, कहीं भी सोता है, कहीं भी उठता है, बैठता है, वो कोई भी एक्टिविटी करता है, तो डेफिनेटली उस ऑर्गेनिज्म के सराउंडिंग के अंदर बहुत सारे बायोटिक और एबायोटिक फैक्टर्स जरूर होंगे। आप इस वक्त जहां बैठे हैं, आपके सराउंडिंग में लाइट, टेम्परेचर, एयर कुछ ना कुछ क्वांटिटी में है। आपके सराउंडिंग में अदर लिविंग ऑर्गेनिजम्स हो सकते हैं, प्लांट्स हो सकते हैं, आपके पेट्स हो सकते हैं, आपके फैमिली मेंबर्स हो सकते हैं, माइक्रोब्स हैं। इसका मतलब यह हुआ कि एक लिविंग ऑर्गेनिज्म चाहे कहीं भी चला जाए, उसके सराउंडिंग में हमेशा एबायोटिक और बायोटिक फैक्टर्स जरूर होंगे। वो बिना सराउंडिंग के कहीं जा ही नहीं सकता, क्योंकि सराउंडिंग हर जगह है। अब वो सराउंडिंग के फैक्टर्स थोड़े चेंज हो जाते हैं, कहीं टेम्परेचर ज्यादा, कहीं कम, कहीं लाइट ज्यादा, कहीं लाइट कम, कहीं एक प्लांट स्पीसीज, कहीं दूसरी प्लांट स्पीसीज, लेकिन एक ऑर्गेनिज्म के सराउंडिंग में बायोटिक और एबायोटिक फैक्टर्स हमेशा रहेंगे। तो अब यहां से हम एक चीज सीखते हैं, हमें अल्टीमेटली डेफिनेशन बनानी है कि निश किसे कहते हैं, निश का डेफिनेशन क्या रहना चाहिए। एक बार आप इमेजिन करें कि कोई फॉरेस्ट है, इस एग्जाम्पल से समझेंगे, इजीली समझ में आएगा। ये कोई फॉरेस्ट है, इस फॉरेस्ट के अंदर एक नदी या एक रिवर है, ये इस तरीके से गुजरती है, रिवर। यहां पर एक पेड़ है बड़ा सा, और रिवर के पास जो पेड़ है उसके नीचे एक लाइन बैठा हुआ है, शेर बैठा हुआ है। अब क्या होता है कि एक ये शेर थोड़ी दूर पे किसी डियर को देख लेता है कि यहां एक डियर है फीडिंग कर रहा है और उसका ध्यान नहीं है। अचानक से ये लायन इस डियर के ऊपर अटैक करने के लिए भागता है और डियर इसे कोई दूसरा रास्ता नहीं मिलता और गलती से ये नदी के अंदर चला जाता है और लायन इसको पीछे भागते हुए यहां पर आकर कैप्चर करता है इस जगह पर। क्लियर? अब एक चीज है वो बहुत गौर से समझिएगा। एक लायन डियर के पीछे क्यों भागा? क्योंकि लायन को फूड चाहिए था। लायन अपना फूड लेने के पर्पज से डियर के पीछे भागता है, यानी लायन अपना functional role परफॉर्म करना चाहता है, इसलिए वो अपने फूड के पीछे भागता है। ठीक है, जब वो लायन अपने फूड के पीछे भाग रहा था तो वो पहुंच गया यहां नदी के अंदर, पानी के अंदर, और उसे उसका फूड मिल भी गया। अब छोटा सा सवाल यह है कि क्या ये लायन नदी के अंदर बैठ के अपना फूड खा सकता है? बिल्कुल नहीं। क्यों? उसे तो फूड मिल गया है, उसे खा लेना चाहिए। तो आपका जवाब क्या होगा कि ये लायन जिसे फूड मिला है उस लायन के सराउंडिंग का वाटर इसे सपोर्ट नहीं कर रहा खाना खाने के लिए। तो अब ये लायन क्या करेगा? ये लायन अपना फूड लेकर यहां आएगा बाहर और पेड़ के नीचे बैठ के आराम से खाएगा। क्यों? क्योंकि बाहर की कंडीशन लायन को ज्यादा सपोर्ट कर रही है आराम से खाना खाने के लिए। तो हम क्या कहेंगे, निश वो वाली सराउंडिंग है जिसमें एक ऑर्गेनिज्म डिफरेंट एनवायरमेंटल या सराउंडिंग फैक्टर्स के साथ इंटरेक्शन करते करते अपना functional role परफॉर्म कर लेता है। निश वो सराउंडिंग है जिसके अंदर एक ऑर्गेनिज्म अपने सराउंडिंग फैक्टर से इंटरेक्शन करते करते अपना functional role प्ले करता है, उसे निश कहते हैं। तो लाइन का निश यहां पे कहीं पे होगा। इसके बाद में हम ये कह सकते हैं कि निश कोई फिक्स्ड प्लेस नहीं है, ये कोई फिक्स्ड प्लेस नहीं है। आज लॉइन को यहां खाना मिल गया, ये यहां बैठ के खा रहा है, किसी दिन लॉइन को दूसरी जगह खाना मिलेगा, वो दूसरी जगह जाएगा। तो निश चेंज हो सकता है, जो सराउंडिंग है वो चेंज हो सकती है, लेकिन निश में जो फूड खा रहे हैं वो कभी चेंज नहीं होता। कैसे? हर लिविंग ऑर्गेनिज्म अपने अपने फूड के लिए भी अडप्टेड है। मान लीजिए कि आप वेजिटेरियन हैं, और आप वेजिटेरियन हैं, इसका अर्थ यह है कि आप ग्रीन प्लांट्स खाते हैं। तो क्या आप सारे टाइप के ग्रीन प्लांट खा सकते हो? क्या आप नीम के लीव्स खा सकते हो? या आप कैलोट्रोपिस के लीव्स खा सकते हो? क्या आप ओपनशिया खा सकते हो? नहीं। आप भले ही हर्बीवोर्स हैं, लेकिन आप भले ही वेजिटेरियन हैं, लेकिन आप एक सेलेक्टेड टाइप का ही फूड खा सकते हो। अगर आप मान लो नॉन वेजिटेरियन भी है, तो क्या आप किसी भी एनिमल को खा सकते हो? बिल्कुल नहीं। इसका मतलब यह हुआ कि हर कोई अपने फूड के लिए अडप्टेड है, वो अपना फूड चेंज नहीं कर सकता, खाना खाने की जगह चेंज हो सकती है। तो एक निश का मतलब वो कंफर्टेबल वाली सराउंडिंग जहां ऑर्गेनिज्म अपना functional role प्ले करता है। अब हम निश की डेफिनेशन लिख लेंगे और बाद में निश को थोड़ा और डिफाइन करते हुए उसकी डेफिनेशन को थोड़ा और कॉम्प्लेक्स बनाएंगे, समझते रहेंगे साथ साथ। चलिए अब मैं कुछ लिखा रहा हूं आपको, आप लिखिए। लिखिए, as we have seen in biotic forms that every living organism has a particular feeding habit as decided by nature. For example, आप एक टेबल बनाइए। फॉर एग्जाम्पल, इधर लिखिए ऑर्गेनिज्म, इधर लिखिए फीडिंग हैबिट, और फीडिंग हैबिट को ही ब्रैकेट में लिख लीजिए functional role, फीडिंग हैबिट या functional role. फिर बाद में हमें वो नाम लिखने हैं। पहला नाम लिखिए प्लांट्स, functional role में लिखिए फोटोसिंथेसिस। दूसरा लिखिए herbivore, herbivory, carnivore, carnivory, omnivore, omnivory, decomposers, decomposition. ये लिख लीजिए टेबल के अंदर। आगे लिखिए, लिखिए this feeding habit, this feeding habit is also regarded as organism's functional role for which an organism has been evolved. इसी के लिए ऑर्गेनिज्म इवॉल्व हुआ है। नेक्स्ट पॉइंट लगा के लिखिए, An organism can play its functional role only when its surrounding supports it. देखिए लॉयन को यहां खाना मिल गया था, लेकिन यहां की सराउंडिंग लॉयन को सपोर्ट नहीं कर रही थी, तो यहां पर बैठ के लॉयन अपना कार्निवोरी नहीं कर सकता, यहां functional role प्ले नहीं कर सकता, इसे बाहर आना पड़ता है। आपने लिखा an organism can perform its functional role only when its surrounding supports it. So अब हम डेफिनेशन लिखने वाले हैं, लिखिए so so niche can be regarded as a set of environment, set of environment, bracket में लिखिए different environmental factors, set of environment under which an organism can perform its functional role, under which an organism can perform its functional role. आगे कुछ और इंफॉर्मेशन है, लिख लीजिए। The word niche was coined by Grinnell in 1970. The word, uh, the word niche was coined by Grinnell 1917. Next लिखिए, niche describes how an organism or population respond to distribution of resources, distribution of resources and competitors. Competitors जरूरी है, देखिए competitors, क्योंकि जब को कभी भी कोई लिविंग ऑर्गेनिज्म अपना functional role परफॉर्म करेगा तो उसके सराउंडिंग में बायोटिक फॉर्म्स भी होंगी, और जो बायोटिक फॉर्म्स होती हैं वो बायोटिक फॉर्म्स में कॉम्पिटिटर्स भी हो सकते हैं, प्रीडेटर्स भी हो सकते हैं। तो सभी के बीच में रहते हुए ही तो अपना functional role परफॉर्म करना है। Next, niche has two components. देखो निश के लिए दो कंपोनेंट्स होना बहुत जरूरी है। निश हैज टू कंपोनेंट्स। अब मैं आपको वापस से एक छोटा सा सवाल पूछता हूं कि निश का मतलब क्या होता है। आप कहेंगे निश का मतलब होता है वो वाली एनवायरमेंटल सराउंडिंग जिसमें एक ऑर्गेनिज्म अपना खाना खाता है। जैसे सपोज करिए कि सर्दियों का मौसम आ रहा है, तो आप अपना खाना कहाँ खाना पसंद करते हैं अपने घर में। हालांकि जो मैं आपको एक्सप्लेन कर रहा हूं ये बहुत ज़्यादा टेक्निकली सही नहीं है, बट उदाहरण के लिए लिया जा सकता है। जैसे आप अपना खाना अपने बेड पर बैठ करके कमरा बंद करके खाना चाहते हैं, तो इसका मतलब क्या हुआ, आप अपनी सराउंडिंग को यूज कर रहे हैं खाना खाने के लिए। गर्मियों के अंदर हो सकता है हम छत पे बैठ के खाना खा लें आराम से खुले में, जिनके पास छत है। हो सकता है कि हम बाहर अपने गार्डन में बैठ के खाना खा लें, हम किचन में बैठ के खाना खा लें। तो जहां पर भी हम खाना खा रहे हैं, हम क्या कर रहे हैं, हम अपनी सराउंडिंग को यूटिलाइज कर रहे हैं, specially for feeding, specially for our functional role. तो निश के अंदर क्या चीजें हैं? निश में दो कंपोनेंट होते हैं। पहला फूड, पहला कंपोनेंट है फूड। दूसरा कंपोनेंट लिखिए, the environment used while eating food. एक तो फूड जरूरी है और एक वो एनवायरमेंट जरूरी है जिसमें रहते हुए ऑर्गेनिज्म फूड खाता है, जिसको यूज करता है। चलो अब हम एक और चीज समझते हैं। एक साइंटिस्ट रहे हैं बहुत फेमस, उन्होंने एक्सपेरिमेंट किया था कुछ, इसे कहते हैं gause principle. Gause principle को कहते हैं प्रिंसिपल ऑफ competitive exclusion. देखो पहले मैं इसको यहीं से समझा देता हूं, competitive exclusion का मतलब क्या होता है। competitive exclusion का मतलब होता है कंपटीशन करते करते किसी दूसरे को निकाल देना, या कंपटीशन करते करते निकल जाना, मर जाना, उसे competitive exclusion कहते हैं। गॉज ने तीन पैरामीशियम की स्पीसीज ली थी। He utilized three paramecium species. लिखते भी जाइए साथ साथ। He utilized three paramecium species. Number one, पहली का नाम है paramecium Aurelia, paramecium Aurelia. दूसरी का नाम है पैरामीशियम कॉर्डेटम, कॉर्डेटम। और तीसरी का नाम है पैरामीशियम बर्सेरिया, पैरामीशियम बर्सेरिया।
चलिए, ये तीन स्पीसीज है पैरामीशियम की। ध्यान से समझिएगा इनका एक्सपेरिमेंट। हमें गॉज के प्रिंसिपल में क्या करना होता है कि paramecium Aurelia, पैरामीशियम कॉडेटम और पैरामीशियम बर्सेरिया, ये तीनों के तीनों बैक्टीरिया को खाती है। दे ईट बैक्टीरिया, यानी कि इनका खाना तो सेम है, तो हम कह सकते हैं कि इनका functional role सेम है। ये तीनों के तीनों एक पर्टिकुलर टाइप के बैक्टीरिया को खाती है। ठीक है, अब हम गॉज के एक्सपेरिमेंट का पहला पार्ट देखते हैं। गॉज ने क्या किया, पहले पार्ट में इन तीनों की तीनों स्पीसीज को सेपरेट ग्रो कराया। सेपरेट ग्रो कराने का मतलब यह हुआ कि तीन अलग-अलग पेट्री डिश ली, तो आप साथ-साथ बना लीजिए डायग्राम। पहली पेट्री डिश, इसके अंदर इन्होंने रखा paramecium Aurelia. दूसरी पेट्री डिश, इसके अंदर इन्होंने रखा पैरामीशियम कॉडेटम। तीसरी पेट्री डिश, इसके अंदर रखा पैरामीशियम बर्सेरिया। ये है paramecium Aurelia, ये है पैरामीशियम कॉडेटम और ये है पैरामीशियम बर्सेरिया। ये तीन अलग-अलग पेट्री डिश में सेपरेट कल्चर कराया जाएगा। अब देखते हैं क्या रिजल्ट आता है। जब paramecium Aurelia, paramecium caudatum, paramecium bursaria को अकेले ग्रो करवाते हैं तो इन तीनों की जो ग्रोथ है वो नॉर्मल आती है। जी फॉर ग्रोथ। ये तीनों के तीनों स्पीसीज अकेले अकेले ग्रो करती है तो सिग्मोइड कर्व शो करती है। तो इसका कंक्लूजन क्या निकला? इसका कंक्लूजन ये निकला कि when these species are grown separately they do not compete with each other and they show their normal growth. जब इनको अलग-अलग ग्रो कराते हैं तो अब ये कभी भी किसी से कंपटीशन नहीं कर पाती। क्यों? क्योंकि देखो निश में दो चीजें इंपॉर्टेंट बताई मैंने। निश के अंदर एक इंपॉर्टेंट होता है फूड, दूसरा इंपॉर्टेंट होता है वो एनवायरनमेंट जिसमें बैठ करके फूड खाया जा रहा है। अगर दोनों की दोनों रिक्वायरमेंट्स मैच करती है तब कंपटीशन होने के चांसेस हैं। यहां तीनों स्पीसीज का बैक्टीरियल फूड सेम है, लेकिन तीनों स्पीसीज का एनवायरनमेंट सेम नहीं है ना। पहली स्पीसीज पहली पेट्री डिश में, दूसरी स्पीसीज दूसरी पेट्री डिश में, तीसरी स्पीसीज तीसरी पेट्री डिश में। यहां तीनों स्पीसीज का एनवायरनमेंट बिल्कुल अलग-अलग है, इसलिए यहां कंपटीशन नहीं हुआ। अब गॉज क्या करते हैं, अब गॉज इन बैक्टीरियल स्पीसीज को मिक्स करके ग्रो कराते हैं, दो दो को एक साथ ग्रो करा के देखते हैं। चलिए देख लेते हैं अपन भी। एक पेट्री डिश ली, इस पेट्री डिश के अंदर paramecium Aurelia and paramecium caudatum दोनों को ग्रो कराया। दूसरी पेट्री डिश के अंदर पैरामीशियम कॉडेटम और पैरामीशियम बर्सेरिया, इन दोनों को ग्रो कराया। तो देखिए क्या होता है, कैसे होता है, इनका रिजल्ट्स क्या निकलते हैं, समझने की कोशिश करते हैं। पेट्री डिश नंबर वन जिसके अंदर दो स्पीसीज है, paramecium Aurelia, पैरामीशियम कॉडेटम, और पेट्री डिश नंबर टू जिसके अंदर दो स्पीसीज है, paramecium caudatum and paramecium bursaria. Growth check करते हैं अपन दोनों के अंदर। अभी अभी हमने ये समझा कि निश के अंदर दो चीजें इंपॉर्टेंट होती है। पहली होती है निश का, निश के अंदर यूज किया जाने वाला फूड, मतलब एक तो फूड इंपॉर्टेंट है, एक एनवायरनमेंट इंपॉर्टेंट है। इन दोनों का फूड तो सेम था ही, अभी इनका एनवायरनमेंट भी सेम है। तो अब क्या होगा, अब होगी कंपटीशन इनके अंदर। जब कंपटीशन होती है तो कंपटीशन का रिजल्ट भी निकलता है। कंपटीशन का रिजल्ट यह है कि दोनों स्पीसीज में से कोई एक स्पीसीज उस एरिया से, उस जगह से, उस हैबिटाट से एक्सक्लूड आउट हो जाती है, निकल जाती है, मर जाती है, छोड़ के चली जाती है, तो उसके मेंबर्स वहां से एक्सक्लूड आउट हो जाएंगे। यहां पर ध्यान रखने वाली बात यह रहेगी कि यह गॉज का ओरिजिनल प्रिंसिपल है, तो अगर ये गॉज का ओरिजिनल प्रिंसिपल है तो रिजल्ट भी गॉज के ओरिजिनली आने चाहिए। सो फाइनली हम यहां पे क्या देखते हैं, देखिए रिजल्ट में कि जो ओरेलिया स्पीसीज है, paramecium Aurelia, वो स्पीसीज तो नॉर्मल ग्रोथ शो करती है, और जो पैरामीशियम कॉडेटम है उसकी ग्रोथ स्लो होकर के और वो पूरी की पूरी उस पेट्री डिश से खत्म हो जाती है। तो दूसरा वाला जो ग्राफ है वो पैरामीशियम कॉडेटम का है। ध्यान रहे ये हम अपनी मर्जी से नहीं लिख रहे, रिजल्ट ऐसे ही आए थे ओरिजिनल एक्सपेरिमेंट के, तो हमें ऐसे ही लिखना पड़ेगा। देखो जब कभी भी दो ग्राफ दिए हुए हों ग्रोथ के, दो में से एक ग्राफ ऊपर जा रहा हो, अच्छा जा रहा हो, ग्रोथ शो हो रही हो, जबकि दूसरा ग्राफ बिल्कुल डाउन आ जाए, तो हम कहते हैं इसे competitive exclusion. यहां से कोडेटम स्पीसीज निकल चुकी है, ये हो गया competitive exclusion, competitive exclusion हो जाता है ये। इसका अर्थ ये हुआ कि कॉडेटम स्पीसीज यहां से खत्म हो चुकी है। चलिए इसके पीछे का रीजन समझते हैं। इसके पीछे का रीजन ये है कि paramecium Aurelia सिक्स टाइम्स ज्यादा बैक्टीरिया खाती है as compare to paramecium caudatum. Paramecium aurelia छह टाइम ज्यादा, सिक्स टाइम्स ज्यादा फूड खा रही है। तो होता क्या है कि ये जितना ज्यादा फूड खाएगी इसको एनर्जी उतनी ज्यादा मिलेगी, तो ये अपने फूड की एनर्जी को प्रोजेनी के फॉर्म में कन्वर्ट कर लेती है, यानी ये ज्यादा रिप्रोडक्शन कर लेती है। ज्यादा रिप्रोडक्शन करेगी तो इसका नंबर बढ़ेगा और कॉडेटम जो है वो कंपटीशन हार जाएगी। तो paramecium Aurelia ने क्या किया, कॉडेटम को एक्सक्लूड आउट कर दिया। अब दूसरा ग्राफ समझते हैं। जब कॉडेटम और बर्सेरिया दोनों को ग्रो कराया तो दोनों की दोनों स्पीसीज में से कोई भी स्पीसीज एक्सक्लूड आउट नहीं हुई। देखो ग्राफ है वो डाउन नहीं है, टच नहीं कर रहा है नीचे, दोनों स्पीसीज के मेंबर्स स्टिल है वहां पे। ऊपर वाला ग्राफ आता है पैरामीशियम कॉडेटम का और जो नीचे वाला ग्राफ है ये आता है पैरामीशियम बर्सेरिया का। दोनों की दोनों स्पीसीज यहां पर प्रेजेंट है, दोनों स्पीसीज में से कोई भी एक्सक्लूड आउट नहीं हुई। ऐसा क्यों हुआ होगा? ऐसा इसलिए हुआ होगा कि शायद ये दोनों एक दूसरे के निश में इंटरफेयर नहीं कर रही थी। यहां पर दोनों एक दूसरे के निश में इंटरफेयर कर रही है, इसलिए ये यहां से एक्सक्लूड आउट हो गई। हो सकता है कि इन दोनों स्पीसीज में से पैरामीशियम बर्सेरिया है वो खाली नीचे नीचे रहती है पेट्री डिश में, और पैरामीशियम कॉडेटम है वो खाली ऊपर ऊपर रहती है। तो भले ही हमें ये लग रहा हो कि ये दोनों सेम एनवायरनमेंट में है, लेकिन दोनों एक दूसरे के निश में नहीं है।
एनवायरमेंट सेम हो सकता है, हैबिटाट सेम हो सकती है, बट ये दोनों एक दूसरे के निश में नहीं है, इनका निश सेम नहीं है, इसलिए ये आराम से यहाँ पे रह पाती है। चलिए अब मैं आपको कुछ लिखा देता हूं इसके बारे में, आप लिखिए। सबसे पहले लिखिए, when Gause cultured Paramecium caudatum and Paramecium aurelia, the Paramecium caudatum went extinct. Both species utilized bacteria as food, but Paramecium aurelia grew at a rate 6 times faster than Paramecium caudatum and was better to convert the food into offsprings. इसने अपने फूड एनर्जी को ऑफस्प्रिंग्स में कन्वर्ट कर लिया, यानी ज्यादा रिप्रोडक्शन कर लिया। However, when Gause cultured Paramecium caudatum and Bursaria together, neither went extinct. From these experiment, Gause concluded that the species with exactly same requirements cannot live together in the same place and use the same resources, that is, occupy the same niche. The species with same requirements cannot live together in the same place and use the same resources. That means they cannot occupy the same niche for long time. If they do so, there will be a competition and less competitor species will be excluded out. So, this is known as gause principle or the principle of competitive exclusion. आगे बात करते हैं, ये क्या और बातें कहना चाह रहे हैं। गॉज के बाद में कुछ और लोग आए, उन्होंने निश को एक्सप्लेन करने की कोशिश करी, किस तरीके से निश के कॉन्सेप्ट दिए गए। हेडिंग डालिए, first niche concept, also known as Grinnell concept, also known as habital niche concept, also known as Spatial niche concept given by Grinnell. देखो ग्रिनेल का नाम आ गया तो ग्रिनेल। अब आप दो चीजें समझेंगे। पहली बात, निश के अंदर दो चीजें होती है, फूड एंड एनवायरनमेंट। एक बार एनवायरनमेंट को हैबिटाट से कोरिलेट करते हैं। ग्रिनेल को यह लगता है कि हैबिटाट सेम होने से कंपटीशन होता है, यह ग्रिनेल को लगता है। तो ग्रिनेल ने एक बहुत बढ़िया सा एग्जाम्पल दिया। ग्रिनेल गए मैपल ऑक फॉरेस्ट के अंदर, मैपल ऑक फॉरेस्ट, और ग्रिनेल ने मैपल ऑक फॉरेस्ट के अंदर जाकर के एक ऑर्गेनिज्म है मिलीपेड, इस मिलीपेड की सेवन डिफरेंट स्पीसीज देखी, डिफरेंट स्पीसीज, सेवन डिफरेंट स्पीसीज, और ये सारी की सारी डिफरेंट स्पीसीज डीकंपोजर्स थी, डीकंपोजर्स, सारी की सारी स्पीसीज डीकंपोजर्स है। तो अब क्या होता है देखो आगे, ग्रिनेल कहते हैं कि हच-, ग्रिनेल ने कहा कि जो गॉज हैं उन्होंने कहा था कि अगर दो स्पीसीज सेम फूड खाती हो और सेम एरिया में रहती हो तो वो दोनों साथ-साथ नहीं रह सकती, उनमें से एक मर जाती है। यहां तो सात स्पीसीज सेम टाइप का functional role कर रही है और सेम फॉरेस्ट में रह रही है, ये तो नहीं मर रही। तो ग्रिनेल एक्सप्लेन करते हैं कि देखो ये सातों स्पीसीज बहुत समझदार हैं। ये सातों स्पीसीज में से एक स्पीसीज है वो लीफ के ऊपर रहती है, वो कभी लीफ से नीचे नहीं आती। दूसरी स्पीसीज है वो ब्रांच के ऊपर रहती है, वो ब्रांच से नीचे नहीं आती। तीसरी स्पीसीज स्टेम के ऊपर रहती है, वो स्टेम से नीचे नहीं जाती, ब्रांच पे नहीं जाती। चौथी स्पीसीज है वो बार्क के अंदर रहती है, इनसाइड द बार्क, वो बार्क से बाहर नहीं आती। पांचवी स्पीसीज ऐसी है जो सॉइल के अंदर रहती है, वो ऊपर नहीं जाती। इस तरीके से जो सेवन डिफरेंट स्पीसीज है उन्होंने अपना छोटा-छोटा माइक्रो हैबिटाट बना रखा है। इनका हैबिटाट कॉमन है, हैबिटाट में भी इन्होंने एक माइक्रो हैबिटाट बना रखा है, इसलिए इनमें कभी कंपटीशन होता ही नहीं है।
तो ये साथ-साथ रह सकती है। तब इन्होंने कहा कि हैबिटाट या स्पेस ज्यादा इंपॉर्टेंट है निश के अंदर। निश को अगर डिफाइन करना हो तो हैबिटाट ज्यादा इंपॉर्टेंट होता है। एक और उदाहरण के साथ समझते हैं इसी कॉन्सेप्ट को। एक तो हो गया मेपल ओक फॉरेस्ट के अंदर मिलीपीड की सेवन स्पीसीज का, they all have different micro habitats. एक और एग्जांपल समझिए कि ये कोई प्लांट है और अब इस प्लांट के ऊपर फंगस ने अटैक किया। अब प्लांट तो एक ही है, मतलब हैबिटाट तो सेम हो गया, और फंगस की डिफरेंट स्पीसीज है, इन्होंने अटैक किया। एक स्पीसीज ऐसी स्पीसीज है जो अपर सरफेस पे रहती है खाली, फंगल स्पीसीज ए, ये ऊपर की सरफेस पे ही रहती है, ऊपर से ही अटैक कर सकती है। दूसरी स्पीसीज ऐसी है जो लोअर सरफेस पे ही अटैक कर सकती है, फंगल स्पीसीज बी, ये लोअर सरफेस पे ही अटैक कर सकती है। तीसरी स्पीसीज ऐसी है जो स्टेम के ऊपर ही अटैक कर सकती है। चौथी स्पीसीज ऐसी हो सकती है जो सिर्फ फ्रूट के ऊपर अटैक कर सकती है। तो यहां से ग्रीनेल क्या एक्सप्लेन करना चाहते हैं कि फंगल स्पीसीज तो है अलग-अलग स्पीसीज, ये सारी स्पीसीज के लिए फूड है ये सेम प्लांट, इसके बावजूद ये अपने अपने छोटे-छोटे एरिया के अंदर है। ये स्पीसीज लीफ के नीचे नहीं जाती, नीचे वाली कभी ऊपर नहीं जाती, ये दोनों कभी स्टेम पे नहीं जाती, स्टेम वाली लीफ पे नहीं आती, कंपटीशन ही नहीं होता। तो अब आप डेफिनेशन लिखिए, according to Grinnell, according to Grinnell niche is the, according to Grinnell niche is the space within the habitat, space within the habitat where a species exists, within the habitat where a species exists, that is microhabitat, microhabitat of a species is known as its niche, is known as its niche. तो ये तो ग्रीनेल थे, उनको लगा जो होता है वो स्पेस ही होता है बस, और तो कुछ हो नहीं सकता, तो निश है वो स्पेस है। अब ग्रीनेल के बाद में आते हैं एल्टन, तो लिखिए सेकंड niche concept, सेकेंड niche concept दिया था एल्टन ने, तो इसको कहते हैं Eltonian niche concept, Eltonian niche concept. इसके बाद में इसे कहते हैं ट्रॉफिकल, ट्रॉफिकल, इसको कहते हैं functional niche concept, trophical या functional niche concept. देखिए ध्यान रखिए कि निश के अंदर दो चीजें जरूरी है, एक एनवायरमेंट एक फूड। ग्रिनेल को लगा था एनवायरमेंट या हैबिटाट ज्यादा जरूरी है, एल्टन को लग रहा है ट्रॉफिकल मतलब फूड, और फंक्शनल इसका मतलब भी फूड से ही रिलेट है। तो एल्टन को लगता है कि फूड ज्यादा जरूरी है। जैसे इन्होंने कहा कि एक मिल्क का ग्लास है और इस मिल्क के गिलास में मिल्क भरा हुआ है, ये ऐसे एक मिल्क के गिलास में मिल्क भरा हुआ है। अब हमने ये देखा कि इस मिल्क के गिलास में तीन अलग-अलग बैक्टीरियल स्पीसीज एक साथ रहती है मजे से, तीन अलग-अलग बैक्टीरियल स्पीसीज एक साथ रहती है। Bacterial species A, bacterial species B और इसी के अंदर है बैक्टीरियल स्पीसीज सी। अब गॉस ने तो कहा था दो स्पीसीज एक साथ नहीं रह सकती, यहां तो तीन स्पीसीज एक साथ रहती है, कैसे? तो अब एल्टन क्या कहते हैं कि देखो ये तीनों स्पीसीज समझदार हैं। पहली स्पीसीज मिल्क में सिर्फ प्रोटीन खाती है, it's, it depends upon protein only. दूसरी स्पीसीज इस मिल्क के अंदर से सिर्फ कार्बोहाइड्रेट खाती है और तीसरी स्पीसीज इस मिल्क में से सिर्फ और सिर्फ फैट कंज्यूम करती है। तो क्या किया इन तीनों स्पीसीज ने, एक ही हैबिटाट में रहते हुए अपना अपना फूड, अपना अपना ट्रॉफिक स्टेटस, अपना अपना functional role अलग कर लिया। एक फूड खाएगी, एक प्रोटीन खाएगी, एक कार्बोहाइड्रेट खाएगी और दूसरी जो है वो फैट खाएगी। लड़ाई नहीं होगी इनके अंदर। एक चीज ऐसे समझिए, दो प्लांट्स हैं वो साथ-साथ ग्रो कर रहे हैं, एक प्लांट ये है और दूसरा प्लांट ये ग्रो कर रहा है। दोनों प्लांट्स बिल्कुल पास-पास ग्रो कर रहे हैं, फिर भी कंपटीशन नहीं कर रहे। गॉस ने तो कहा था कंपटीशन करेंगे क्योंकि इनका स्पेस भी सेम है और दोनों प्लांट है, दोनों को वाटर चाहिए, दोनों को कार्बन डाइऑक्साइड चाहिए, दोनों को जो है वो सेम लाइट चाहिए, तो इनमें कंपटीशन होना चाहिए ना, बट नहीं होता। क्यों नहीं होता?
एक प्लांट ने अपनी रूट्स को शॉर्ट रखा है और दूसरे प्लांट ने अपनी रूट को लॉन्ग कर लिया। इसका मतलब यह हुआ कि एक प्लांट जमीन में नीचे से अपना न्यूट्रिशन ले रहा है, दूसरा प्लांट सॉइल में ऊपर से अपना न्यूट्रिशन ले रहा है, तो कंपटीशन नहीं होगा इनके अंदर। ऐसे ही आप यहां से एक और समझ सकते हो एग्जाम्पल। हमें यहां पे फूड स्टाइल चेंज करना है थोड़ा सा, ज्यादा कुछ नहीं। जैसे एक बड़ा सा ट्री है और इस ट्री के ऊपर बर्ड्स भी रहती हैं, मंकी भी रहते हैं। इस पे बर्ड स्पीसीज भी है और मंकी स्पीसीज भी है। अब दोनों के दोनों है तो हर्बीवोर, लेकिन दोनों एक साथ कैसे रह पाते हैं? बर्ड्स इस ट्री के सीड्स को खाएगी, मंकी इस ट्री के फ्रूट्स को खाएगा, तो दोनों में कोई कंपटीशन नहीं होगा, एक साथ रह सकते हैं। इसका मतलब यह हो जाता है कि निश में इंटरफेयर ना करो तो एक साथ रह सकते हैं। एल्टन को लगा था कि फूड ज्यादा जरूरी है। डेफिनेशन लिखिए, लिखिए according to Charles Elton, according to Charles Elton, niche is the space within the habitat where a species exists and perform its functional role. आपने इस डेफिनेशन में पहले तो वही ग्रीनेल वाली डेफिनेशन लिखी है, लास्ट में सिर्फ एक नई लाइन ऐड करी है, niche is the space within the habitat where an species live, where a species exist, यहां तक सेम था, and perform its functional role, तो ये आपने नया ऐड किया है। तो ये था दूसरा वाला कॉन्सेप्ट। अब आता है तीसरा वाला कॉन्सेप्ट, Hutchinson का कॉन्सेप्ट, सबसे बेस्ट कॉन्सेप्ट, सबसे इलेबोरेटेड कॉन्सेप्ट, सबसे प्रैक्टिकल कॉन्सेप्ट, आज तक की डेट का सबसे वैलिड कॉन्सेप्ट। तो आखिर ये Hutchinson कॉन्सेप्ट है क्या, वो हम जानेंगे हमारे नेक्स्ट क्लास के अंदर। तो तब तक आराम से पढ़िए, रिवीजन करिए, मिलते हैं बहुत जल्दी। Thank you.